हेलो दूस्तों वेलकम बैक टू अनदर वीडियो उमीद करते हैं आप सब भी बहुत ही अच्छे होंगे यार आप लोग बार-बार कमेंट करते थे कि समिर वाई रिव्यू क्यों नहीं करते हो कावासाकी का अरे मेरे वाई बाइक होगी तब ना रिव्यू किया जाएगा हमा फाइनली अपने रैपूर में कावासाकी का जो सोरूम है वो आ चुका है दोस्तों यहां का मैंने आपको कॉंटेक नमबर एंड जो डिस्क्रिप्शन में आपको एड्रेस है वो मैंने डाल दिया है अगर आप कावासाकी की बाइक लेते हैं लेना चाहते हैं अगर आप लोगों के लिए बहुत जड़ा इंट्रस्टिंग होने वाली है इस वीडियो को पूरा ज़रू देखना निंजा 300 के बारे में हम कंप्लीट बात करेंगे तो चली फिर आज की इस वीडियो को सुरू करते हैं अगर चैनल पर पहली पर आया है तो सब्सक्राइब करना बेल क तो सबसे पहले है में अपने बजट के बारे में हमारे जेव में आने की पॉक्से कि इस को करते हैं आपको बताना चाहिवा दोस्तों यह बाइख आप लोग एकस रूम प्राइस आरीए लगबक 3,43,000 3,43,000 रुपए के आज पास की आपको ये 101 प्राइस देखने को मिल रही है फिलाल इसका ओंडोड प्राइस आपको मैं नहीं बता रहा हूँ तो क्यार हारे कि स्टेट एंसीडी में ओंडोड प्राइस में थोड़ा से डिफरेंस होता और आप फिर कमेंट करने लगते हैं कि समिर भाई प्राइस ज्यादा है काम है जो भी है इसलिए उनलोड नहीं बता रहा हूँ एक बार अपने नियरे सोरो में विजिट करो 36 गर से हो रैपूर से हो तो यहां पर आके ज़रूर विजिट कर सकते हैं चली आप आज़ाते हैं दूस्तों इस बाइक के रिवियो में सबसे पहले इस बाइक के फ्रंड में आते हैं जैसी मैं की ओन करूँगा यहां पर हमें दो छोटी छोटी पाइलिट लैब आपको इस बाइक में देखने को मिलेंगे जो कि काफी प्रीमियम और काफी अच्छे लग रहे हैं में लैट में आपको इस बाइक में देखने को मिलता है वह सिउगल लैट से जाधा बहतर लगते है और खासकर जब फेर्ल्क बाइक की बात आती है तो फेरिंग की जाधा बहतर लगती है एक भार मैं pass मा आता हूं, आपको दिखाताँ on करके pass से, फास से on नहीं होगी, मेभी जब तक bike on नहीं करेंगे, तब तक ये on नहीं होगी, एक ब अपर अच्छा है, बाद मैं आपको सुनाऊगा, तो light आपको काफी अची देखने को मिल जाती है फ्रंट में दुस्तो इस बाइक में आपको जो suspension मिलते हैं आपको telescopic fox देखने को मिलेंगे company ने आपको premium suspension दिये पाकि suspension usd होते तो और जादा बेतर हो सकते थे फ्रंट में आपको बाइक में 180 के आसपस के tire size देखने को मिलेंगे बात कर लें braking के बारे में braking में special feature में दुस्तो इसमें आपको dual channel anti-lock जो braking system है वो आपको bike में देखने को मिल जाता जी है दुस्तो ABS है जो कि dual channel ABS आपको bike में देखने को मिलेगा plate size के बारे में बात करें तो front में आपको bike में 290 290 mm के असपस की plate size है आपको bike में front में देखने को मिल जाती है चली बात कर लेते हैं दोस्तो अब इस bike के engine specification के बारे में जो कि इस bike की जान आन बान सान सब कुछ इस bike का engine ही है आपको बता दो दोस्तो इस bike की खास बात ये कि ये dual cylinder engine है जिया दोस्तो ये dual cylinder engine के साथ में आता है इसलिए इसे काफी जाता जो है पसंद किया जाता निंजा 300 को आपको बता दो ये bike दोस्तो इसकी जो engine type है 296 cc का liquid cool four stock parallel twin engine जो है हमें इस bike में देखने को मिलेगा बात करें power and torque के बारे में दोस्तो ये bike maximum bar में 39 PS के सबस की power जनरेद करती है 26.1 के सबस का जो निटर मिटन टॉर्क है वो आपको इस bike में देखने को मिल जाता है यानि कि आप देख पारे bike में आपको power and जो torque है वो आपको काफी अच्छा खासा देखने को मिल रहा है और dual cylinder engine है तो performance तो आपको इसकी बहुत तगड़ी मिलेगी cooling में bike में आपको liquid cool engine मिलता है आप देख पारे company ने काफी बड़ा सा radiator use किया है दोस्तो इस bike में आपको 6 gear देखने को मिलेंगे इसमें आपको जो sleeper clutch है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा इसकी bore size 62 mm की है इस bike में आपको काफी premium और काफी अच्छा सा engine है वो आपको इस bike में देखने को मिल जाता है चलिए बात कर लेते हैं मैलेजन performance के बारे में दोस्तों मैलेज के बारे में बात करें तो ये bike आपको काफी अच्छा मैलेज देगी ये आपको minimum लगबग मान के चलिए 25-230 के अच्छा मैलेज निकाल कर दे देदी है 0-200 में इस bike को लगबग 5.6 सेकेंड लगते है इस bike की जो top speed है वो आपको around 180 km से 185 km पर अच्छा की top speed आपको इसमें मिलेगी तो performance तो वाया इस bike की बहुत तगडी है इसलिए तो नाम है इसका कावा साकी ठीक है rear में आते है rear में आपको 14070 के tire मिलेंगे ये bike का exhaust है जो कि आपको काफी use मिलता है इसमें rear में आपको 220 mm की जो disc plate है आपको rear में मिलती है प्लस रियर में आपको जो monosock suspension है आपको bike में मिलेंगे चलिए एक बर में आपको bike का exhaust note सुना देता हूँ और देखते है कि कैसा ये sound करती है तो भाई पूरा feel आ रहा है कि ये dual cylinder bike है और जो power थोड़ा मतलब समझ में आ रहा है on करते ही समझ में आ रहा है कि हाँ वही है बहुत powerful चीज है अपनी beauty वहाँ पे खड़ी है 390 आपको पता है वो भी एक beauty है बट ये भी एक बहुत अच्छी beauty आपे लगती है rear में bike में आपको जो till late मिलेंगे वो आपको यहाँ पे जो bulb है वो आपको इसमें देखने को मिल जाते है दोस्तों seat में आपको bike में जो seat है आपको split seat मिलती है one and two दो पार्ट में seat और seat की जो form quality है वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है ये bike की tank है tank की capacity है वो आपको आगे बताऊंगा बाकी वो आपको काफी अच्छी देखने को मिल रही है अब चलते है speedometer की तरफ सबसे पहले आप की देख लिए इस type की खी मिलेगी जिसमें आपको कावा साकी की branding भी मिल जाती है speedometer में दोस्तों इस bike में आपको analog wheat digital meter जो आपको इस bike में देखने को मिलेगा जिसमें आपको काफी सारे जो feature है वो आपको देखने को मिल जाते है जैसे आप देख पारे दूस्तों यहाँ पर आपको bike में सबसे पहले यह low oil indicator रहा है यह takeometer है जिसे आर्पे मिटर भी गहते है जो कि आप देख पारे 15,000 आर्पेम तक जाती है यह ABS की light है इंजल malfunction light है जहाँ पर odometer है speedometer है यहाँ पर फ्यूल इंडिकेटर है और यहाँ पर आपको clock भी देखने को मिल रहा है दो switches दी है जिसे आप इसके speedometer को control कर सकते है trip 1, trip 2, B और इससे आप इसे control कर पाएंगे स्वीचेज में इस पास सेज लोबीम है बीम टनल सिंगल है हॉन इंजन किल सीज और एक जो सेल्फ का स्वीच है वह आपको बाइक में देखने को मिल जाता है मतलब features में भी bike काफी जादा अच्छी है बात कर लेते हैं दोस्तों इस bike की seat height के बारे में तो seat height इसकी काफी कम है only 780 mm की 780 mm की seat height है मतलब आपकी height around 5.2, 5.3 है उसे उपर है तो आप इसे comfortable light कर सकते है so finally अपने चैनल पे पहली बार किसी कावा साकी की वीडियो आ रहे है जब से मैं review कर रहा हूँ पहली दोस्तों यह वीडियो है निंजा 300 की अब आप कमेंट करके ज़रू बताना है कि आपको निंजा 300 कैसी लगी और आने वाले समय में आपको आप कावा साकी की और भी वीडियो अपने चैनल पे मिलेगी तो अमीद करता हूँ दोस्तों आपको यह चोटी सी इंट्रेसिंग वीडियो अच्छी लगी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना चैनल में पहली बढ़ा है तो सब्सक्राइब पर लेना मिलते है दोस्तों फिर नेक वीडियो में लवी ओल जैहिन वन दे मात्रम कैसी लगी कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताईएगा